Hello everyone, welcome to our channel, guys यहाँ पर आप जितने भी engineering background के student हैं चाहे आप B.E.B.T.E.C. कर रखे हैं या फिर diploma वाले हैं, या फिर आपने I.T.I. कर रखा है या आपके पास MBA है, Master degree है तो भी आप सब के लिए एक good news है Good news क्या है? Power Grid Corporation of India Limited, PG-CIL की एक नई vacancy आई है चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफ़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को like, share जरूर करें जानते हैं official notification के माध्याँ से कि कौन-कौन सी जगों पर कितने-कितने post आये हैं ठीक है? सुरुआत करेंगे सबसे पहले हम लोग centralized notification से चलिए देखते है centralized notification में आपको क्या कहा गया है यहाँ पर किस तरीके की चीजों की demand आप से की गई है requirement क्या-क्या है यहाँ पर company की सबसे पहले उसको जानेंगे clear है? चलिए यहाँ पर है power grid का corporate center में ध्यान देंगे यहाँ पर corporate center में apprenticeship के लिए engagement का यहाँ पर mention किया गया है official notification ध्यान रखिएगा ध्यान रखिएगा यहाँ पर सबसे important जो चीज है कि आपका online application कब से कब तक है तो guys यहाँ पर 7 July से online application स्टार्ट हो चुका है और last date यहाँ mention किया गया है 31 July clear रहेगा? clear रहेगा? चलिए यह तो बात हो गई date की अब आगे बढ़ते हैं कि यहाँ पर corporate center गुडगाओं के लिए जो total number of vacancy है वो कितनी है तो ध्यान से दिखिएगा total number of vacancy की अगर हम बात करें तो यहाँ पर रखी गई है 47 यह आपको category wise category wise यहाँ पर distribution दिया गया है पोस्ट का जिसमें से electrical engineer graduate, computer science engineer, HR executive और CSR executive ध्यान देखें company secretary human resource, graduate और graduate आपका computer science electrical यहाँ पर आपको चार ब्रांचेज को corporate office में apprenticeship के लिए application invite किया गया है clear? चलिए आगे आते हैं training का location क्या रहेगा? तो training location आपका guru gram और pal manager में रहेगा next हमारे पास आता है कि graduate electrical अगर आप हैं तो requirement क्या है तो ध्यान देंगे B.E.B.Tech या B.Sc. engineering किये हुए है, full time 4 year, 4 साल का आपके पास degree है computer science में भी same और HR executive की अगर हम बात करें तो अगर आपके पास MBA, HR है, post graduation है या PGDM है, आप apply कर सकते हैं यहाँ पर graduate electrical के लिए जो stipend है 15,000 रखा गया है computer science के लिए 15,000 रखा गया है HR executive के लिए 15,000 रखा गया है same आपका company secretary के लिए भी यहाँ पर 15,000 रखा गया है clear रहेगा? अब इन सब के अलावे इन सब के अलावे आपको 25,000 रुपया accommodation के लिए दिया जाएगा per month ध्यान देंगे यहाँ पर 25,000 रुपया यहाँ पर accommodation के लिए provide किया जाता है clear रहेगा? अब आता है यहाँ पर कि क्या-क्या requirement है ध्यान देंगे कौन इसमें eligible नहीं है जिनकी उम्र 18 साल से कम है जो examination के result का wait कर रहे है यानि appearing student जिनका result नहीं आया है वो apply नहीं कर सकते दूसरी बात apprenticeship training अगर आपने कर ली है तो भी आप apply नहीं कर सकते और अगर आपको एक साल से ज़्यादा का job experience है तो भी आप यहाँ पर apply नहीं करें clear रहेगा? selection procedure की अगर हम बात करें तो जो आपने qualifying degree की अगर हम बात करें जो qualification यहाँ पर मांगा गया है उस qualification में marks के अधार पर आपको यहाँ पर short list किया जाएगा clear रहेगा? apply कैसे करना है? तो ध्यान देंगे आपको सबसे पहले apprenticeship india.gov.in पर register करना है register करने के बाद MHRD पर जाकर के complete करें registration फिर आप जाएंगे PGCIL के official website पे और वहाँ जाकर के आप जाएंगे advertisement for the engagement of apprentice फिर आप यहाँ पर apply करेंगे तो यह तो बात हो गई corporate office में graduate engineer MBA graduate और CSR company secretary जो MBA है उनके लिए clear रहेगा? important dates को आप भूलेंगे नहीं तो यह था power grid का corporate center के लिए apprenticeship job clear अगर आपको लगता है कि आप fresher हो आप यहाँ पर apply कर सकते हो आपके लिए एक अच्छा back support बन सकता है और power grid corporation of india limited के में बात करूँ तो बहुत ही reputed PSU है ओके गाईज यह था power grid corporation of india limited का apprenticeship recruitment corporate center के लिए ध्यान देंगे corporate center के लिए तो चलिए मिलते हैं एक नए update के साथ बने रही है हमारी channel पर धन्यबाद